नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर से एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN vishesh में। दोस्तों, प्रकृति का खजाना अनमोल और असीमित है। इसमें अनेक ऐसी वनस्पतियाँ पाई जाती है जो चमत्कारिक गुणों से भरी होती है। ये चमत्कारिक जड़ी बूटियाँ और पेड़ पौधे हमारे आसपास में ही होते हैं, लेकिन जानकारी के अभाव के कारण हम इसके गुण और फायदे से अनजान होते हैं। दोस्तों, आज की जानकारी बेहद खास है। दोस्तों, इस वनस्पति को तो आपने अवश्य ही देखा होगा। दोस्तों, ये पौधा जो आप देख रहे हैं वीडियो की स्क्रीन पर, ये गुड़हल का पौधा है। इस पर बहुत ही सुंदर आकर्षक लाल रंग के फूल लगते हैं। इसकी वैरायटी भी कई रंगों में होती है, पीला, सफ़ेद, गुलाबी और लाल। गुड़हल का पौधा कई प्रकार की बीमारियों को दूर करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। इसके अलावा इसका धार्मिक महत्व भी खूब ज़्यादा होता है, क्योंकि इस पर जो फूल लगते हैं ये माँ दुर्गा को अति प्रिय होते हैं और गणेश जी को भी इसके फूलों का हार चढ़ाया जाता है। इसके फूलों की सुंदरता के कारण और इसके धार्मिक महत्व को देखते हुए भारत के हर गांव में, बाग बगीचों में, घरों के आंगन में और मंदिर परिसरों में बड़े पैमाने पर लगाया जाता है। ये पौधा देखने में जितना ही आकर्षक और सुंदर होता है, इससे कहीं अधिक औषधीय गुणों से भरपूर होता है। दोस्तों, कई बीमारियां ऐसी है जो गुड़हल के पौधे के प्रयोग से ठीक की जा सकती है। इसके अलावा भी इसके फूलों के प्रयोग से बालों की कई प्रकार की समस्याओं को दूर किया जा सकता है। बालों की रंगत ये बढ़ाता है और बालों को झड़ने से बचाता है। बालों में जो रुसी हो जाती है इसे भी ये खत्म करता है। बाल झड़ने की समस्या को भी ये दूर करता है और नए बाल लाने में बहुत ही कारगर होता है। दोस्तों, ये पौधा यौन दुर्बलता को पूरी तरह से खत्म कर देता है और शरीर में नई ऊर्जा भर देता है। सबसे पहले जानते हैं कि जिन पुरुषों की अंदरूनी ताकत बिल्कुल खत्म सी हो गई हो, यौन दुर्बलता के शिकार हो गए हो, किसी भी काम में मन न लगता हो, शरीर में दुर्बलता आ गई हो, मन चिड़चिड़ापन हो गया हो, आलस्य हो रही हो, शरीर में वीर्य का सत्यानाश हो चुका हो, ऐसी समस्या में गुड़हल का पौधा एक बेहतरीन औषधि है। इसके लिए गुड़हल के ताजे फूलों को लाए और पत्थर पर या सिलबट्टे पर पीस कर, कपड़े से छान कर, निचोड़ कर रस निकाले। उस रस को पाँच छः दस एम एल की मात्रा में सुबह खाली पेट पीते रहे। इस रस को पीने से एक घंटा पहले और एक घंटा बाद में कुछ भी खाना पीना नहीं है, बिल्कुल खाली पेट पीना है। दोस्तों, अगर आपको ये फूल ताज़ा न मिले तो जहाँ भी आपको ये फूल मिल जाए वहाँ से ले ले और साव में सुखाकर पाउडर बनाकर अपने पास रख ले। उस पाउडर में मिश्री मिलाकर एक चम्मच की मात्रा में रोज़ सुबह खाली पेट दूध के साथ प्रयोग करें।
इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। दोस्तों, इसके अलावा इसके ताज़े फूलों का गुलकंद बनाकर भी आप सेवन कर सकते हैं, इससे भी बेहतरीन बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। गुलकंद बनाने की विधि भी बहुत ही सरल है। इसके लिए आप ताज़े गुड़हल के फूलों को 250 ग्राम की मात्रा में ले लें और 250 ग्राम की मात्रा में मिश्री पाउडर ले। पहले कांच के बर्तन में मिश्री पाउडर बिछा दे। इसके ऊपर जासूद की फूलों की कलियां और इसके पंखुड़ियों को छोटा-छोटा काट कर एक परत लगाए। फिर उसके ऊपर मिश्री पाउडर की एक परत लगाए और इसके बाद जासूद के फूलों की पंखुड़ियों की एक परत लगाए। इसके ऊपर सौंफ और इलायची के पाउडर को रख दे। इसके ऊपर बची हुई फूल और फूलों की पंखुड़ियाँ को बिछा दे और मिश्री पाउडर रख दे। इसके बाद उस कांच के बर्तन को अच्छी तरह से ढक्कन लगाकर धूप में रखे। दिन में धूप में रखे और रात में घर में अंदर रखे। इस प्रकार 10 से 12 दिनों में आपका गुलकंद तैयार हो जाएगा। अब तैयार हुए उस गुलकंद में से एक से दो चम्मच की मात्रा में रोजाना सेवन करें। इसके सेवन से शरीर स्फूर्ति से भर जाता है, दुर्बलता मिटती है, नपुंसकता दूर होती है और खोई हुई काम शक्ति वापस आती है। जिनको सर्दी खांसी या जुकाम की परेशानी है, ऐसे लोगों गुलकंद का सेवन न करें। श्वास रोग की बीमारी में भी गुलकंद का सेवन करना वर्जित होता है। इसके अलावा जिनको बालों के संबंधी किसी भी प्रकार की समस्या हो, रूसी हो या बालों में किसी भी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन हो, बाल झड़ रहे हो और बालों का ग्रोथ न हो रहा हो, तो ऐसे में एक लोहे की कढ़ाई में नारियल तेल के साथ गुड़हल के ताज़े फूलों को रखें और धीमी आंच पर धीरे-धीरे पकाते रहे। जब पकते पकते फूलों का रंग बिल्कुल काला बन जाए, फूल जल जाए, तब उतार कर ठंडा होने दे। इसके बाद एक कपड़े में निचोड़ कर अच्छी तरह से छान ले और बोतल में भरकर अपने पास रखें। तैयार हुए गुड़हल के तेल को रोजाना बालों में लगाए और जड़ों में अच्छी तरह से मालिश करें। इससे बालों का झड़ना बिल्कुल बंद हो जाता है, बाल का ग्रोथ बढ़ता है और रूसी डैंड्रफ जैसी समस्याएं खत्म होती है। बालों का सफ़ेद होना भी इससे रुक जाता है और बालों की रंगत बढ़ने लगती है। इसके अलावा अगर किसी को पथरी की समस्या है तो गुड़हल के फूलों को सुखा लीजिए और इसका पाउडर बनाकर आधे से एक चम्मच की मात्रा में आठ से दस दिनों तक सिर्फ पानी के साथ सेवन करते रहे खाली पेट। इस प्रयोग को करने से पेशाब की मात्रा काफ़ी बढ़ जाती है और पथरी टूटकर पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाती है।